हेलो, हेलो, जेल के रियेक्रेस्टन हॉल में जो फंक्षन हो रहा था, वहां से 11 कैदी भाग गए हैं, कंट्रोल रूम में इंफॉर्म करो, हेलो सर, जो कैदी भाग गये हैं, उन्ने शहर के बाहर इट के भटे के तरह भागते हुँए देखा है जेलर धर्मा कहा है जेलर धर्मा कहा है अंद कर दो दुष्टाचार का अत्याचारों का अमानुष्टा का अन्याय करने वालों का राक्षस बने मानवों का भसमा सुर बनके अत्याचार करने वाले दैत्यों का हिंसा करने वालों का हिला दो जुका दो गिरा दो खत्म कर दो ए नसुरों का तु असुर बनके शिकार क आर कारा मेरी जेल से भागना चाहते हो कितनी दूर जाओगे दूर जार के जूर जार किरी जूर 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 ज जूर में लूर जूर और ओर आए और वजारा! और आ और कर अि और अगरे! और अगरे! कि अट्चख वार फ्टार प्रॉ़क वै अजितित अज्याँ झाजए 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 ही अज़िक नज़िक लिग पाझत पैरामग नज़िक इड़्िक कि अज़िक अज़िक ढख थे वगी पिदे इस जब कर ठेराम झारामी कि आष एक फिर इन उने आख ने एक जड़िक सुबे से अब तक तीन वक्त खाना हमने इन लोगों को दिया और संडे का दिन को सीख लेंगे सोचके इनको सुधालने की कोशी कर रहे हम लोग और उन्हें भागने का प्लान बना लिया सर ये नहीं बदलेंगे बदलना इतना आसान नहीं है जेल में आने वाले दोश्यों को ह चार दीवारे काफी नहीं होती है चार भले लोगों के बीच रहना चाहिए वो तो यहां मिलेंगे नहीं अगर वो लोग यहां मिल भी गए तो यह लोग उनको भदल देंगे यह लो लो कि छे किलोमीटर भी नरू के भागा था ना ठक गया होगा भागने का मतलब गलतियां दोराना होता है कहां तक भागेगा हां दस दिन में रिया होने वाला है तो भागने की क्या ज़रूरत थी मेरी मा नहीं बचेगी सige सर आज तक मा जी रहा था अपनी मा के लिए मैंने इस यख़णियन लीडर को जान-बुची नहीं मारा था यख़णियन के जगड़े खत्म करूआने के लिए मेरे मालिक ने ये कम मुझसे करवा है था सर उसने कहा था कि अगर में ये काम करूँ गा तो ओ करूं सर कारण गलतियों को सुधार देगा सजा से नहीं बचाएगा जो भी हो तुमने गलती की थी अपने आप पर भरोसा रखना था दूसरों पर नहीं यहीं तुम्हारी समस्य है मादव उसकी मां और उस फैक्ट्री ओनर के बारे में पता करो ओके सर उसकी मां का ऑप्रेशन करवा दो ठीजिए साब सुपरिटेंडिन के बारे में कुछ पता चला उनका अलसर का आप्रेशन हुआ है थीन हवते तक रश्ट में रहेंगे हलो हलो धर्मा कहां हो तुम जेल में कुछ पंचियों के पर निकलाएं उन्हें काट रहा हूं मेरे चाचा जी अवे भी निकले हैं यार कहां मिलने वाले वही रावापूर रोड प्रशांथ होटल में मैं देख लूंगा अरे धर्मा यह सब बात चुड़ो यार मेरी बात स चलो चलो तुम आगे चलो रुकिये रुकिये वहां लगाओ गाड़ी को महां लगाओ वहां लगाओ चलो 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 अ ग्लास नीचे कीजिये ना आप आप से कुछ काम है पांच बूल रुकिये सरद यह इंदर हुआ नमस्ते सर नमस्ते मेरा नाम धर्मते जाए प्यार से मुझे धर्मा बुलाते हैं मैं इस शेहर की सेंट्रल जेल में जेलर का काम कर रहा हूँ मैं चितोड का रहने वाला हूँ मेरे माबाब सारी, आप यह सब मुझे क्यूं बता रहे हैं और आपने मेरी गाड़ी क्यूं रोकी आपको एक बात बतानी है सर वो आपको पसंद आया ना आये लेकिन आपको सुनना है पड़ेगा मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहते हूँ आपको यह और लड़का मट्टून सारी करुको लगता है महौल गरम है ठंडी हो जाएए आप भी पीजिए सर लीजिए ना लीजिए सर दिमाग ठंडा हो जाएगा तुम इने पहले से जानती हो हम तीन साल से एक दूसरे को चाहते हैं आप त्री यह नहीं फाइव यह धर्मा कॉलेज में मेरा सूपर सीनिय था तुम चुप रहो सारीका तुम तो सच दच कर लड़का देखने निकल पड़ी थी हमारे बारे में इनको पहले ही बता देती त सारीका के लिए हमने और लेडे लड़का पसंद कर लिया है और इसकी शादी उसी से होगी आप इसकी शादी अपनी मर्जी से नहीं, उसकी मर्जी से कराईए देखो, सारिका की शादी के लिए मैंने औल लेडी निर्ने ले लिया है तुमने जो बीच रास्ते पर डिसकुशन शुरू किया है न वो यहीं पे छोड़ दो मेरे घर तक मत लेके आना, प्लीज सर, जाने से पहले एक बत सुन लीजे सारी का से शादी करके डारेक्ट ले मैं आपके पास आ सकता था लेकिन मैंने ऐसा नहीं किया क्योंकि मैं आपकी इज़द करता हूँ तो आप भी मेरे जजबातों को समझे और जो टाइम मैंने आपका वेस्ट किया है उसके लिए सौर चाचा जी, सारी का के लिए धर्मा से बेहतर पती कोई नहीं मिल सकता मैं धर्मा को अच्छी तरह से जानता हूँ अभी अभी कमिशनर आफिस में मैंने अपने दोस्त से बात किया उसका चरितर पूरा पता चल चुका है उसने जो पांच मिनट बाद की मुझसे मैं समझ गया हूँ कि वो क्या है सब कुछ जानते हुए अपनी बेटी की शादी उससे नहीं करवा सकता मानता हूँ वो गुस्य वाला है लेकिन उसने अपनी जिंदेगे में बहुत दुख सहे है चाचु जब नौ साल का था तभी उसने बहुत कुछ खो दिया था राजनीती के जगड़ों में उसके माबाप को बीच सड़क पे बुरी तरीके से मार दिया गया था चाचु और जिन्होंने मारा हो च्छे मेने में यह बहार आ गए उसने उस संद्नियाय को सहन किया है अकेला बड़ा हुआ है इसलिए किसी की छोटी सी भी गलती बरदाश्ट नहीं कर पाता सुनो बेटा वो तुम्हारी नजर में सही होगा लेकिन मेरी नजर में सही नहीं है मैं गाउं जाके उस लड़के वालों से बात करके तुम्हें फोन करता हूं यहां सारिका का कोर्स खत्म होने तक तुम इसका खयाल रखना बेटा जाचा जी बात तुम्हें कहा हो तुम काम कर रहा हूं मैंने पूछा इस वक्त कहा हो सुप्रिंटेंडेंट्स आप से मिलने अस्पताल जा रहा हूं हां हां जाओ उनी से मिलो मुझे यहां भसा के अपना काम आराम से कर रहे हो पता है पिताजी कितने गुस्से में है वो काओ जाकर उन लड़के वालों से फिर बात करने वाले है और तुमने यह क्या किया बिना बताए पिताजी से आके सीधे बात कर लिए कभी ना कभी तो उनको बताना थाई तुम तो पताओगी नहीं तो मैंने बता दिया हाँ पर अभी बताना जरूरी था क्या अच्छा छोड़ो शाम को मिल रहे हो ना सारी का मैं बाद में बात करूं ये भी ना शिह हाँ आओ आओ कभी आओ मैं कभी नहीं हो सर आप जैसे लोग बनने कहां देते हैं अरे अब मैंने क्या किया है बोलो मैंने तो लॉंग लीव मांगी थी लेकिन लेली तो आपने तुम लीव लेके क्या करोगे कभी ता लिखोगे मेरे तो बस एक ही इच्छा है कभी न कभी कभ भी बनना है मेरे अंदर जो भावनाय हैं उन सब को लिखके किताब बनाऊंगा आप देखते रहिए तुम्हारी आशाय और आवेश्ट दोनों एक नहीं हो सकते हैं धर्मा आदमी बाहर दिखते हैं सर कभी अंदर होता है यह सब छोड़िये आप अब कैसे हैं ठीक ही हूं बस कि उसे बोलने से जड़ा हाद का जड़ा याद रे जाता है सर मेरी नजर में गुड़ीज aware Hai जोस लिजए सर थोड़ा को उस Chili हम जो नौकरी कर रहे वो सरकारी नौकरी है इसमें कुछ रूड्स वगरे होता है बाई मेरे लिए रूष्ट बसल्टे तुम इसी तरह अपनी म तुम्हारे ही चर्चा चलती है मैंने जान बूच कर कोई गलती नहीं किये वैसे अन्याय का अंद करने वाले को भगवान कहते हैं वही का मैं कर रहा हूं तो मुझे राक्षस कहते हैं मैं कुछ नहीं कर सकता सर अब चलता हूं सर बस आप जल्दी से ठीक हो जाएए धर्मा तुमसे बात कहना चाहता हूं हमेशा जो सूसते हो वो नहीं हो सकता द्यान रखना ओके सर चलो इन सबको नीचे अतारो चलो आओ तो अभी तक बैठा क्यों है चल चल बार निखल चल चलो अंदर जली करो चलो आगे बड़ो मैंने इस तरह उसको मार दिया चारली यह इस जिल में क्यों आया है इसका नाम प्रभाकर है सीताबुर चोरी में पकड़ा गया था पांस साल के कैद हुई है इसे ब्लॉक में डालो यह सामभा है बड़ा गुंड़ा है मलेक आंतराव पर मर्डर एटम्प इसे तीन साल के कैद हुई है ए ब्लॉक नाम है पंडित कमलेश चीट फंड चीटिंग केस दस साल के कैद हुई है बी ब्लॉक यह विजयवड़ा सब जैल से यहां शिप्ट हुआ है नाम है चंदर शेकर एलियास चार्ली दिलीप कोटा मर्डर केस में दोशी पाया गया पांच साल पले फांसी की सरह सुनाई गई प्रेजिद्ट के पास शमा याज नहीं गया जी भीजी गई है लेकिन अभी तिक पें यहां जीने नहीं देता है उसे जिन्दा रहने कहा करें मादाओ इसे अलग से डी ब्लॉक में डाल दो तुम लोग यहां आने से पहले क्या थे क्या नहीं थे इससे मुझे कोई लेना देना नहीं लेकिन एक बार जब अंदर आ गए हो तो इस जेल के जो नियम है उनका पाल वादो, सेर, चलो, चलो, सब्लो इंडिया के बड़े-बड़े डाइमंड मर्चन में एक है चंदर शेखर अल्यास चार्ली उमर में छोटा है, लेकिन दिमाग बहुत देश बच्पन में ही मा गुजर गई थी, तो बाप से दूर रहकर के फला, पैसों की कोई कमी नहीं थी, जिसकी वज़े से बिगड़ गया चारो तरफ लड़कियां, हाथ में पैसा, गर्म दिमाग, घलती करने का साहस, बच निकलने का साहस ये सब चारली की यादते थी, चारली का पिता, दिलिप कोटा, बाप से ज़्यादा नाम कमाएगा, सोचा था दिलिप कोटा ने, लेकिन, चारली को नफरत है तो, वो दिलिप कोटा की दूसरी बीवी, भारती देवी से, और उनके बच्चों से पहली बीवी के गुजरने के पात साल बाद, घरवालों ने जबरदस्ती करके दिलिप कोटा की शादी भारती देवी से करा दे, जायदाद में हिस्सा, अससाइटी में इनका नाम, उनके साथ माटना चारली को बिलकुल पसंद नहीं था, इसलिए उसके पिता के साथ, भार भारती को ये सब सेहन नहीं था, और उसने चारली पर लीगल कारवाई कर दे, कोट ने ये फैसला दिया, कि चारली के साथ-साथ ये भी दिलिपोटा के परिवार के हिस्सा है, उन्हें भी जादाद में हिस्सा मिलना चाहिए, ये है कोट अर्रग, उनका कोई हक नहीं जाद मर, बाहर रहना चाहिए था तुम जैसी और तुम जैसी याउरत हो, तुम्हें मैं ज़्दाद में हिस्सा दूंगा उसके बाद उन्हें कोई पहचार ना पाए उनके टुकड़े टुकड़े करके जला डाला था उसने भारती देवी अपने बच्चों को ढूनते ढूनते पुलिस के पास पहुचे तो वहां उसे जली हुई लाशों का पता चला है कि बिलिप कोटा के परिवार के बारे में सुनकर सारा शेहर शौक था पुलिस ने चार्ली पर केस फाइल किया था तोनों पक्षों के बाद विवाद सुनने के बाद और सारे सबूतों को जाज करने के बाद चंदर सेकर अलियास्त चार्ली को ये अदालत दोशी मानती है उसने अपने परिवार के सदे से ममता लक्ष्मी पवन और राश्री देवी को बड़ी कुरूरता से मारने वाला ये चार्ली समाज के लिए बहुत ही खतरनाक है इसलिए IPC के धारा 302 और 303 के तहट इस केस को रेरेश्ट आप दर रेर केस समझ कर ये अदालत चार्ली को फासी की सजा सुनाती है नमस्ते मेरा नाम यामीनी है वेल्कम जो एन टीवी नमस्कार माता जी आपके परिवार में जो हत्याएं हुई है उनकी वज़े से राष्ट भर में हंगामा मच गया है आपके परिवार में से ही कोई एक इन हत्याओं का कारण है इस कष्ट को आप अकेले कैसे जहिल पा रही है जब भी हमारी जिंदगी में कष्ट आए तो हम दुखी हुए लेकिन डरे नहीं पर जब बात हमारे परिवार की आई तो मेरी हिम्मट तूड गई हमने सुना है कि आप एक ट्रस्ट खोलने की सोच रही है माडम उसके बारे में हमें बताएंगी आज इस देश में हमारे परिवार के साथ जो हुआ है वो औरों के साथ भी हो रहा है इसलिए मैं इस घर को बेच कर अपने परिवार के नाम से एक ट्रस्ट खोलना चाहती हूं वो ट्रस्ट अन्याय का सामना करते हुए सबको न्याय दिलाएगी मैं जानती हूं पर आप उस कोसली हो गया है सर अन्याय जब चाहो फ्री में मिलता है कि तभी तो लोगों को आदत हो गई है सर अब यहीं देखे ना देश में होने वाले अन्याय के लिए भारती देवी को जाइदात बेचनी पड़ रही है हम लोग कई बार लाचार हो जाते हैं उसे हत्या करने में साल लग अगर हम और भी लेट करेंगे ना तो जन्ता का अंपर से भरोसा उठ जाएगा कि येस सारी कहें के वेट फाइब मिनिट्स इन औरतों का भी ना फाइब मिनिट्स और टेन मिनिट्स कितनी देर कर दी हम यह होस्टल है या ब्यूटी बालर खोल रखाया लेडी इस होस्टल ऐसा ही होता है पता नहीं तुम्हें अच्छा मेरी बात छोड़ो अपना जहरा क को सब्सक्राइब देखा है तुम और तुम्हारे ये बाल इस उमर में तो घ्लांबर मेंट्स करना चाहिए मुझे बाहर दिखने वाले इंट्रेस्ट नहीं तुम्हें लाथी की ज़रूरत नहीं है बातों से हीमार देते हो मुझे बुलाया क्यों हा雜़ए बताती हूँ अ काड़ी में बैठो सिग्रेट मत पीना पांच मिट में आ रही हूँ चलो चलो सब इस काड़ी में बैठ जाओ ताइम हो रहा है ए तुम तिनों पीछे बैठो बाकी सब लड़कियाँ एवरिज है नники सुन्दर हूँ निये सब क्या है हम सब हमारी फ्रेंड के एंगेज्मेंट में जा रही है रात को तुम्हारे गाड़ी वापस कर देंगे ठीक है न तुम्हारी गर्फ्रेंड सुन्दर है इसलिये टैक्स तो देना ही पड़ेगा इसलिये तुम्हारी गाड़ी ले रही है been चलो चलो तुम्हारे पहले तुम्हारे टोड़ी करने आया था तो पैर तोड़ दिये थे तुम यहां हो तो वहां तुम्हारे इतने महंगे डायमंड्स को कौन समालेगा एक काम करते हैं वो डायमंड्स कहां पर हैं अगर ये बता दो तो मैं वहां जाकर ले लेता हूं वहां सी होने वाली है चलो चलो बहीं चलो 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 कैसे हो प्रेसिडेंट के पास तुम्हारे क्षमाय आचना की पेटिशन हमने फॉर्वर्ट कर दी है तुम्हारी मनपसंद मिठाई सार तुम भी लो कल ऑडिटर सहब मिले थे तुम्हे सारे शेर्ज दुबई ट्रांसफर करने के लिए कहा है उन्हें तुम्हें लोकर के बारे में कोई फैसला लिया है क्या तुम्हें चारली बात नहीं करोगे दुबई में रवी को फोन करो हम जल्दी दुबई जाने वाले हैं अरे ये क्या कह रहे हो तुम यहां मुझे कौन मार सकता है सहरा मैं जानता हूं कि क्या कर रहा है तुम जाओ बोलो चारली यहां से मुझे बाहर लाने के लिए तुम्हें किसी की बेल करानी होगी डिये जी साब हैं करें हैं है न सर गुड मॉर्निंग सर हां आओ भाई तुम्हें और तुम्हारे जेल को देखे वए बहुत दिन हो गया हैं क्यों भाई तुम्हारे एस्वी साब ने डूटी जॉइन की की नहीं चुट्टी पर गए एक मेने से ज्यादा हो गया है अभी ट्रीट्मेंट चल रहा है सर देखो धर्मा हेल्थ प्रवब्लम किसे नहीं है मुझे भी तो है लेकिन हम आ रहे हैं कामपन और डूटी भी कर रहे हैं वैसे किसलिए बुलाया मुझे सर हूं जवाब देखो कितने फटक से देता है हूं गलत नहीं गलत नहीं संहार करना गलत नहीं है शंक तुम आज बजाओ जो गलत ही करे उन्हें दंड तो मिलना ही है हर पाप का अंत तो लिखा ही रहता है अधर्म को मारना है धर्म को जगाना है अन्याय को फासी पे चड़ाना ही न्याय है गलत नहीं, गलत नहीं, संगहार करना गलत नहीं, संगहार करना गलत नहीं है, शंक तुम बजाओ आज प्रेसिडन्ट के पास तेरी ख्षमाभीक का पेटिशन रिजेक्ट हुआ है और्डर्स आएं, सो उमबार को तुम्हें फांसी दी जाएगी गलती पाप सब एक है, एक बार करने से मरने तक किसी का पीछा नहीं छोड़ते ये तिरा डेथ वारंट है, एक बार पढ़ ले और साइन कर दे मैं मरूंगा नहीं कहा था ना मैने तुमसे, समझ में नहीं आता तुम चाहे इस पर दस्सकत करो या ना करो, होनी तो होके रहेगी मारना बहुत आसान था ना, अब मरना बहुत मुश्किल लग रहा है, तो एक मिनिट सोचता ना, तो तेरा परिवार बच जाता तो मेरा परिवार नहीं था चार्ली जब जान जाने का डर होता है, तो जीने की इच्छा बढ़ जाती है, यह कौमन है जब तुम्हें लगा कि मारना गलत नहीं है, तो तेरा मरना भी गलत नहीं है एक अनात की दुख भरी मौत है ये, इससे बत्तर किसी की मौत क्या हो सकती है, अमेरिका पूरी दुनिया को यही दिखाना चाहा रहा है, ये थी अब तक की खास ख़बरें, और ख़बरों के साथ आप से मुलाकात होगी नौ बच कर चार्यस प्रेट में, हलो, कौन वीरा ब आया भी मैं, बेटा, ए बेटा, तेरा ये काम मुझे पसंद नहीं है, उनसे कह दे कि तू नहीं आएगा, बोल देना बेटा, तेरा पिताजी मरते दम तक यही काम करते आए हैं, तू तो लोगों की बद्धुआ मत ले बेटा, देखो मा, फासी देकर जान निकाल रहो है त सोच लिया था, ये क्या कर रहे हो वीरा, बहुत पुराना हो गया था ना, इसलिए वाइलिंग कर रहा था, बहुत साल पहले तेरी पिताजी ने उस सीरिल क्लिर को यही पर फासी पे लटकाया था, उनके बाद अब तू ही कर रहा है ये काम, अरे इसका मतलब तू अपने प कर रहा हूं, लेकिन मेरी माँ को ये काम बिल्कुल पसंद नहीं है, तो मैं ही कितने दिनों से सोच रहा था कि कब बुलावा आएगा, वैसे भी फासी पे चाड़ाने इतना आसान काम नहीं है, इसके लिए बहुत हिमत चाहिए, ये काम इतना आसान नहीं है, आदमे की काना पड़ता है, मरने वाले को मरते समय तकलिफ नहीं होनी चाहिए, पहली बार ये काम कर रहे हो, टेंशन हो रहा है क्या, टेंशन कैसा, मैं अपना काम ही तो कर रहा हूँ, क्यों वीरा, कैसे हो, ठीक हो सर, ये वीरा है, सूर्या का बेटा, ये मैजिस्ट्रेट सत्या राव है, कल भांसे के वक्त यहीं रहेंगे, क्यों वीरा, सब ओके हैंना, सब ठीक है सर, मैंने सब चेक किया है, शाम तक काम पूरा हो जाएगा, हाटबिट नॉर्मल है, बीपी थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, लेकिन आदमी फिजिकली फिट है, उसने आखरी ख्वाईश बताई कुछ, नहीं सर, कुछ नहीं बोल रहा है, ये, सर, फाइल सर, तुम आ गए? क्लास नहीं गई तुम? मैं कॉलेज नहीं गई, तुम्हारी छुट्टी है न, इसलिए मैं तुम्हारे साथ टाइम स्पेन करने आ गई, वैसे भी हॉस्टल में बैठे बैठे में बोर हो जाती हूँ, इसलिए तुम्हारे पास आ गई, दो घंटे का लेक्चर सुनके मुझे थोड़ी ना नौकरी करनी है, वैसे मेरा होने वाला पती इतना बड़ा जेलर है, तो मुझे नौकरी की क्या ज़रूरा, तुम अगर इसी तरह गुटली मारती रही, तो इंसिटूट वाले तुम्हे निकाल देंगे, निकालना है तो निकाल दे, दरसल मैं ही वो कॉलेज छोड़ देना चाती हूँ, तुम्हे एक बात पता है, मेरा हाथ बहुत लगी है, तुम अपनी अच्छी-च्छी कवीता इनरेट करना मैं उन्हें टाइप कर दूँँगी, और फिर देखना तुम कितने बड़े कभी बनते हो, समझे कुछ, तब भी तुम मुझे इतना ही प्यार करोगे ना, या फिर बदल जाओगे, बोलो, चुपके हो, बोलो ना, क्या बोलो, कुछ भी बोलो ना, बोल दू क्या, हाँ बोल दू, अगर पिताजी मझे वापस ले जाते और शादी कर देते तो, बापरे, अगर ले जाते तो मैं वहाँ आ जाता, इतनी हिम्मत कहां से आ गई तुम मैं, इसके लिए हिम्मत की क्या जरूरत, पता है हिम्मत क्या होती है, जब किसी को फांसी पर चड़ते हुए, डायरेक्ट देखना पड़ता है न, उसे हिम्मत कहते हैं। सर, टाइम हो रहा है, उसे लिए आए क्या। ओके, चार्ली, समय हो गया है, अगर तुम रेडी हो तो चलते हैं। बढ़ समय, जए भी रहले हो तो तो सानली स्वेश, बढ़ साथरे तक्रवाण जखाँ, जए लिए भी याव के दो उड़ता है। हैं अगर सवित्वारी की क्या है, वहां हो तो सकता है, यहां हो भी हैं। झेञाते हैं इंग हैं दो से फिक लेख और शाहर पढ़ीड़ करें ऊवारप्त दोड़िए रचिन के लगज के वाथ पिक लगज़ फिर देव शेवर पीड़ी थे पार देवर सोवacı, सोवाव, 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 सोवाव… चार्ली!를 ako? चारली चारली सर्व नीचे गिरitié नशे में है लहतेश नैंड्रक्स जीर्फ रिए है तक इसको डीस नहीं आएगा अब क्यां करें फंसी पोस्पोन कर देते हैं जैसे इसको तो मैं देख लूगा आखिर तुम लोग क्या कर रहे थे आशी से बहले उसे ड्राग कहां से मिल गया यही डूटी करते हो के तुम लोग यह बहुत बड़ी गलती हुई है अगर मीडिया वालों को पता चल गया तो बहुत बड़ी प्राबलम हो जाएगी आगे गलती नहीं होनी चाहिए मुलाकात के वक्त इस लिए लड़ के लिए सीट वॉकस द्याता चार्ली को इसका नाम साइरा है चार्ली की गर्फिंड है बैंगलूर में रहती है उसे करो बोश आ गया आ गया सर उसे उसके ब्लॉक में शिफ्ट करो उसके बाद क्या करना है मैं बताता हूं ठीक है सर अरे रुको अरे सर आज रिलीज होने जा रहा हूं चारली को टाटा करने जा रहा हूं रुको रख लो कि अधिया तुम्हें देखने के उम्मीद नहीं थी वैसे तुमने ही मुझे अंदर करवाया था अब तुम ही मेरी बेल करवा के बाहर भेज रहा हूं मित्र हो या शत्र मुझे फर्क नहीं पड़ता है मैं सिर्फ अपना फैदा और नुकसान देखता हूं कि मेरे बाहर जाने से आपको क्या फैदा वैसे मुझे क्यों बुलाया आपने कि मेरे साथ एक डिल करोगे पांडू कौन चाहिए मुत्तिमान एक या एक मेंटर को बाई मुत्तिमान से कोई मिलने आया है मैं मुत्तिमान से मिलने आया हूं तू कौन है मेरा नाम पंडू है मुत्तिमान मुझे जानता है तो मुत्तिमान के भाई हो ना भाई अंदर काम में बिजी है तेरा मेरा कोई पर्सनल प्राब्लम नहीं है सुधाकर मेरी बात मानोगे तो तेरी जान बच जाएगी और जो मुझे चाहिए वो मुझे मिल जाएगा जो चाहिए मैं दे दूँगा चाहिए तो आप ये थेटर भी ले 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 जाए मुझे छोड़ देजिए तुम कष्ट उठा के कमाते हो और मैं कष्ट दे के कमाता हूँ है इस सफेद कागस के काले अक्षरों की कीमत बारा करोड है जो मुझे चाहिए इस पर साइन करो दिना आवाज निकले खत्म कर दो बोडी ना मिले चला कर राख कर दो नमस्ते भाई पांटू कैसा है तू जेल से कब आया कल ही आया हूँ भाई पता चला कि आप मुंबई से आया हो अड़े पर पूछा तो पता चला आप यहां हो पैसे भीया आप यहां के से इस थेटर के मालिक ने कुछ सेटलमेंट कराने के लिए पुलाया था अब उसके इस थेटर को मैंने सेटल कर लिया है बढ़िया है भीया इस सेंटर में बढ़िया जगा है भाई इस थेटर को तोड़के अच्छा से शॉपिंग माल बनाएंगे तो आपकी लाइब सेट हो जाएगी भाई माल बनाने के लिए बाते नहीं पैसे चाहिए होते हैं उतना कमाने के लिए बहुत टाइम लगेगा मैनत से कमाने वालों के लिए समय लगेगा हमारे जैसे लूटने वालों के लिए क्या समय लगेगा कि बाई मेरे पास एक अच्छी डील है अगर हम वो करेंगे तो एक मॉल क्या कई मॉल बना सकते हैं ऐसे क्या है वो डायमंड मर्चंड चारली को फांसी के सजा मिली मैं उसे जेल में मिला दो दिन पहले वो चलाकी से फांसी से बच गया है उस चारली ने ही मुझे बेल दिलवाई है वह जेल से निकलने से पहले उससे मिला था उस वक्त दो डाइमंड चुराने के लिए मेरे शुरूम से इतना बड़ा रिस्क लिया था तो मैं वैसे मेरे पास कुल 90 डाइमंड्स है वो सब मेरे पर्सनल लॉकर में है अगर तुम मेरा काम करोगे तो आधा तुम्हें मिलेगा मतलब 45 डाइमंड्स पचास करोड के हैं वो डाइमंड्स जो मैं तुम्हें दूंगा वो लॉकर कहा है चारली मेरे लॉकर्स कहा है कोई नहीं जानता ध्यान से सुनो कुछ दिनों में ये लोग फिर मुझे फासी पे चड़ाएंगे मैं मरना नहीं चाहता मुझे अपनी जान से प्यारी कोई भी चीज नहीं पांडू चाहे कुछ भी करो कैसे भी करो लेकिन मुझे चीना है तेरी सजा कम करवाई है बाहर जाके तुम्हें मेरी जान बचानी है जाओ, प्लैन रेटी करो अगर सब ठीक रहा तो इस जेल के पूरब की तरफ वाच्टावर के पास गुरू वार को तुम्हारे पतंग उड़ाना याद रखो 45 डाइमेंड्स पूरे 50 करोर 45 डाइमेंड्स पूरे 50 करोर और वो बाहर आने के बाद डाइमेंड्स देने से मुकर गया तो जिसकी चान खत्रे में होगी वा डाइमेंड्स के बारे में नहीं सूचेगा चारली को हम बचाएंगे कैसे हो सुलिमान बहुत दिन बाद मुलाकात हुई ठीक हूँ भाई तुम्हारा ट्रांसफर डियाइजी आफिस में हो गया है मेरे आदमियों ने बताया हाँ भाई जॉइन करके दो साल हो गए डाइमंड्स मर्चंट चारली की फासी के तैयारी चल रही है ना बिल्कुल उसकी फासी से जुड़ी हर छोटी से छोटी खाबर मुझे मिलनी चाहिए सुलिमान तुम मेरी मदद करोगे तो तुमारी जिन्गी सेटल हो जाएगी आपके बारे में मुझे मालूम है भाई आप जो बोलेंगे मैं करूंगा काम होने के बाद मेरा भी थोड़ा खयाल रखियेगा भाई तुमी साहरा हो क्या हाँ तेरे चारली को जेल का खाना सूट हो गया लेकिन तेरी दी हुई मिठाई उसे सूट नहीं हुई ऐसा क्यों जवाब दो कि चारली को ड्रग्स की आदत है क्या कभी कभी पार्टी सिम्ने कि एर तो लेता है उसने तुमसे अट्र अट से लाने को कब तुमसे कुछ और कहा था क्या जेल में ड्रग्स लाने के लिए साइरा को कस्टडी में लीजिए बताती हूं चार्ली मरना नहीं जाता है वो यहां से भाग के हमेशा के लिए दुबई में सेटल होना जाता है पर वो ऐसा कर पाएगा यह मैंने नहीं सोचा था कि मैं चार्ली को अच्छी तरह जानती हूं वो अपनी जान बचाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है तुम चार्ली को बचाना चाहती थी ना लेकिन अब तुम खुद फस गई हो इसमें मेरा क्या कसूर है मुझे बीच में क्यों फसाया जा रहा है कलतियां अंजाने में कर कुछ कर नहीं करते मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं है इसे ले जाओ और बंद कर दो ठीक है सर जिन्दा रहूंगा नहीं का था ना तुम से समझे नहीं ब्लड डिलेशन से ज्यादा बेड डिलेशन्शिप होता है सर उसके लिए कुछ भी कर लेते हैं लोग अगर सब ठीक रहा तो गुरु वार को हरे रंग के पतंग उडाला झाल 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 कि चानों तरफ ताजी हवा हरे पेड जीने की इच्छा तुम्हारे अंदर धीरे धीरे बढ़ रही है चारली इस बार होश्यारी करके तुम मौत से बच गए लेकिन मुझसे नहीं बचोगे तेरी मदद की इसलिए तेरी सायरा को भी अंदर डाला है अब बचे कुछ दिन इसी अंधेरे कमरे में गुजारना जेलर मेरी बात सुना मुझे इस तरह से डाक सल में रखने से मेरे रास्ते बंद नहीं हो जाएंगे याद रखना तुम मुझे के अंधेरे में ठेकेलोगे मैं खुद रोश्नी में नहीं आऊँगा सुरज को भी नहीं देखूँगा जो मैंने सोचा है उसे पूरा करने के बाद ही रोश्नी में आऊँगा जेलर आज से मैं नजर नहीं आऊँगा लेकिन जो खेल मैंने खेला है वो तुम्हें नजर आएगा लड़का स्मार्ट है ना उससे तुम्हें बहुत पसंद आई जानते हो अगर इतना यह पसंद दे तो कर लो शादी शादी में बुलाओंगी खाना खाके जाना गिफ्ट लाना मत भूलना इतने साल तुम्हें क्यों भरोसा किया शिह तुमने यहां लड़के से तो मिलने नहीं दिया लेकिन वो तो शादी की जल्दी कर रहा है डैडी को कॉल करकर तुम हमारी शादी के बारे में नहीं सोच रहें और डैडी तुम्हारे बारे में नहीं सोच रहे इस टेंशन में बेकार ही भज गई तुम्हारी सिचुएशन समझ सकता हुँ तुम टेंशन मतलो मैं संभल कि मैं थोड़ा सब बीजी फिर मिलते हैं कि चारली का दुबारा फासे सरेड़े को दी जाएगी इस बार कोई गल्ती नहीं होनी चाहिए चारली के परिस्तिति क्या है डाक सेल में रखा इसा इतने समझदारी अगर पहले दिखाई होती तो यह प्राबलम ही नहीं आती नहीं सर किसी भी आदमी को फिजिकली कंट्रोल कर सकते हैं पर मेंटली कंट्रोल नहीं कर सकते हैं एक मामूली से करिमिनल को तुम संभाल नहीं पा रहे हो कैसे जेलार हो तुम अगर चार्ली जिसे कैवी को हम लोग सद्या न दे पाए तो पुलिस पोर्स में रहना हमारे लिए बेकार है डूंट वरी सर, सब में समभाल लूँगा दोशी जो भी हो सजा से बच नहीं पाएगा चार्ली मरेगा इस शनिवार तुम्हारी फांसी है इस बार नहीं बचोगे चार्ली बचना चाहिए शनिवार को पक्का है क्या भाई अभी अभी उसकी फाइल देखिए इसलिए मैंने आप लोगों को भूलाया चार्ली नहीं मरेगा उसके लिए एक प्लान बनाया है मैंने है हम आज ही उस पर काम शुरू करेंगे अगर वह काम हो जाएगा तो हम सब की जिन्दी बतल जाएगी इस मामले में थोड़ा सतर्क रहना होगा क्योंकि हम लोग जिससे ठकरा रहे हैं वह डिपार्टमेंट में राक्षस के नाम से जाना जाता है उसका नाम धर्मा है तो राक्षस हैं राक्षसों की कभी जीत नहीं होती हैं मैं बहुत अच्छी होती थी इस कहाने में भी सेंटीमेंट है फिलिस्तिन में सरकार ने उग्रवादियों को फांसी की सजा दी और उसी दिन फांसी देने वाले जल्लाद के परिवार वालों की भी हत्या हो गई लोगों का ये कहना है कि ये पुलिस और उग्रवादियों की मिली भकत है जो जैसा करेगा वैसा ही भरेगा ठीक है ना? इस कहानी में भी सेंटिमेंट है फिलिस्तिन में सरकार ने उग्रवादियों को फांसी की सजा दी और उसी दिन फांसी देने वाले जल्लाद के परिवार वालों की भी हत्या हो गई जो जैसा करेगा वैसा ही भरेगा जो जैसा करेगा वैसा ही भरेगा जो जैसा करेगा वैसा ही भरेगा भाई यहां पर बैठे वह जो कहां गए नहीं जानता सर पहले कभी नहीं देखा हूं नहीं माँ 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 कहानी तुम्हारे उपर पीठ हो गई कौन बोल रहा है हम कौन है यह जानने की ज़रुवत नहीं है तुम सिर्फ इतना जानलो कल चारली मरेगा तो तुम्हारी माँ भी मरेगा अगर यह बात कोई और जान गया तो तुम अपनी माँ का मरा मुझे खोगी अब काउने मैं जानता सर लेकिन चारली का जीना मरना मेरे हाथ में नहीं है सर मुझे समझने की कोशिश किजिए हलो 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 सर अगर हमारा बेटर स्कूल से घर नहीं पहुंचा है वह ट भाईया सब कुछ सेट कर दिया है रजिस्टार से भी बात कर ली है अगले गरुवार को तुम दोनों की शादी है मुझे बस चाहिए एड्रेस प्रूफ आईडी प्रूफ और दो फोटोग्राफ यह मैंने अप्लिकेशन भी रेडी कर दिया चेक कर लीजिए उस दिन मैं बस दो वर्मा लाएं और एक मिठाई का डिब लेकर आऊंगा और क्या बच्चा हाँ भाई भूल गया था गवा के लिए दो दोस्त बुला लेंगे अरे तू है ना मुझे मुझे बीच में मट डालो हिया तुम्हारी शादी में में गवा बना तो चाचा जी खुश हो जाएगी तू चलेगा दो चलेगा तो चलेगा गया मैं निया सकता मुझे बहुत काम है भाई या बचिक भगवा इसारी का कहा गई है जानती हो मैं नहीं जानती अगर तुम्हें सारी का वापस चाहिए तो तुम्हें मेरा एक काम करना होगा कल तुम्हारे जेल में चारली को फांसी होने वाली है वो नहीं होनी चाहिए अगर चारली मरा तो सारी का भी मरेगी हमारे बारे में जाननी की ज़रुरत नहीं है ज्यादा मत सोचो चारली को ब तो तुम्हारी सारी का जिन्दा नहीं बचेगी याद रखना कौन हो तुम क्या चाहिए तुम्हें कि चारली के जेल में आना के बाद वो किस-किस से मिला मैं सब जालना चाहता हूं और जंट तुझे भासे से बचाने के लिए लड़की को आगवा किया गया है किसने किया है यह काम कि तुझे बचाने की कोई कोशिश कर रहा है कौन है वो चल बैट इदर बैट सामके सामने बैट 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 बोलेगा ने बिर्कुल कि यह मेरी जेल है अंदर में जो भी करूं बाहर किसी को पता नहीं चलेगा हांसी चड़ने से पहले ही मरेगा घोली से मार दूंगा बोल बोल सर मैंने पता किया है चारली सिर्फ फेखे आदमी से जेल के अंदर मिला था पांडू पांडू तेरी मदद क्यों कर रहा है पांडू की बात छोड़ो जेलर तुम मेरी मदद करो तुम्हें जो चाहिए मैं दूंगा है तुम मुझे पैसों से खारीद नहीं पाओगे डायमंड्स तुम्हें उसे डायमंड्स देने का वादा किया अब बेवकूफ वो डायमंड्स के लिए इतना बड़ा रिस्क्यूं लेगा सीधा तेरे घर जाके भी ले सकता है ना जेलर जेलर मेरा लॉकर कहा है कोई नहीं चानता अगर जान भी गए तो बि बचेगा नहीं मैं तुझे जीने नहीं दूँगा तेरी फासी कोई नहीं रोक सकता ए चार्ली जो तुझे बचाने आएगा वो खुद अपने मौत के जाल में फंच जाएगा जेल लिश्ट की मुताविक पांडू के घर का पता सल गया है सर लेकिन वो कह रहे हैं को पांडू को नहीं जानते उसने शायद गरत पता दिया है सर इसका नाम पांडू है अभी अभी जेल से रिया हुआ है मुझे ये किसी भी हाल में चाहिए हालो हां तर्मा वासे के तयाडी पूरी हो गई दर्मा मैं तुम ही सर पूछ रहा हूं वहां सब ठीक है ना ये सर बूट अगर मेरी जुरत पड़े तो मुझे फोन करना चारली समय हो गया चलो आओ चलो मुझे सार बाहा हुआ प्रमा से गिजए झाल झाल चंदरशेकर अलियास चारली तुम्हें IPC सेक्षन 302-303 के तहट अदालत ने तुम्हें फांसी की सजा सुनाई है राश्ट पती ने तुम्हारी ख्षमा याचना भी रद्द कर दी है सब आदेशों का पालन करते वे आज तुम्हें फांसी पचड़ाया जा रहा है सबस्टा Но कि वे प票 श cultiv प्रहा है क्षोंधस खादी की तुम्हें सबस्क्री तुम्हें क्यूब संड़ा कि तुम्हें बचाना फरस्ता कि तुम जहां बें ठीक होगी अ प्रॉबलम आ गई है चाहली की फासी रुख गई सर आखिर मां हुआ क्या अंदर कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आया था सर तुम्हारा धर्मा इस वक्त कहा है जेदर सब अंदर टेक्निशन से बात कर रहे हैं सर तुम सब किसी काम के नहीं हो मिश्टर धर्मा से कहो कि मुझसे आकर मिले ठीके सर सर वो टेक्निशन आ गया नमस्ते सर ये बोल्ट इतनी जल्दी खराब नहीं होता सर पुराना होने के कार जाम हो गया होगा या फिर किसी ने जान बुझ कर निकाल दिया होगा इसी वज़े से शेटर खुला नहीं होगा तुरंट ठीक करवा दो इसे ठीक है चलता हूं सर सर मलिक तुम आज रिया हो रहे हो ना सारी फॉर्मेलिटीस पूरी हो गी हाँ वो सब पुरा हो गया सर बस जाने से पहले आप से मिलने आया था उस दिन आपने मेरी मदद की आपकी वज़े से मेरी मा जिन्दा है थैंक्स बोलके आपको छोटा नहीं दिखाना चाहता आपका अहसान में जिन्दगी बर नहीं बोलूगा मा के लिए यहां आया था ना बाहर जाके अच्छे काम कर मा खुश हो जाएगी जरूर सर अब चलता हूं बिना मुझसे पॉमिशन लिए डाक सेल में किसी को आने मत देना ठीक है सर सर डियेजी ने आपको बलाया तो एक काम अगर नहीं हुआ तो उसके दो कारण होते हैं एक काम नहीं जानना और दूसरा जान भूज़कर गलती करना इन में से कोई एक तो सच्चाई है ट्राइल करते वक्त काम कर रहा था सर ये सब बेकार की बाते मत बोलो चारली के मामले में मुझ पर उपर से बहुत दबाब आ रहा है अब गलती किसी की भी हो सर इसके पूरी जिम्मेदारी मेरी है मैं बहुत दिनों से देख रहा हूं धर्मा तुम्हारे काम करने का धंग मुझे पसंद नहीं आज तक मैंने कोई गलत काम नहीं किया है सर आज से जैसा आप कहेंगे वैसा करूंगा सर स्टॉप इट धर्मा कि इस आदमे को कितना घमंड है एस्पी ने से सर पर चड़ा रखा है एक दिन तो बाजी मेरे हाथ लगेगी वकिल साहब आप ठीक हो है ओके सर क्या उस वासी को पोस्ट मौन करने के अलावास आपके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं था उस मामले में मैं कुछ भी नहीं कर प अब कर दो के बारे में एक इंफ्रमेशन मिली है वह पुराने कोटे पे बहुत जाया करता था वहां सुर्भी नाम की लड़की से बहुत मिलता था उस लड़की को पकरने से सब पता चल जाएगा कि अरे कौन है आप सीधे अंदर चले आ रहे हो यहां इससे पहले कभी नहीं देखा है ठीक है पांच मिनिट रुकी है फ्रेश हो क्या आती हूं यहाद में कहां मिलेगा तुम तुम पुलीस वाले हो क्या मैं तो इसे नहीं जानती हूं हुआए जी साप दो चाय बोल जी ए वही दर्मा है ना? वही अबैर यहाँ गाड़ी क्यों रोके? एशेन टिमबर डेपो कहाँ पर है? आमें नहीं पता एशेन टिमबर डेपो कहाँ पर है? सीधे जाके लेफ्ट में जाएए, वहीं पर होगा थैंक्यू एई, पांडू कहा है? निपू में ही है उसे तुरंद फोन करो ओके अरे, क्या हो क्या? कॉल कनेक्ट नहीं हो रही है हलो? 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 पांडू? वो धर्मा तुम्हें ढूंबते हुए आ रहा है, तुम वहाँ से जल्दी लिखल जाओ हलो? पांडू? हलो, टाइगर? शुदाईनी दे रहा है पांडू? एक मिनेट रुको, मैं बाहर आता हूँ पांडू, तुम बाहर मत आना, बाहर मत आना, मेरी बात ज्यान से सुनो, महीं रुको हलो? पांडू? पांडू? अरे, धर्मा वहीं पहुँश्च रहा है रे हलो? पांडू? अरे, सुनो, एक आदमी मेरे पीछे आ रहा है, उसे समालो कौंचे यह भे? पांडू का आ है भाई, कौन? अमारा पांडू क्या? क्यों वे? पांडू अंदर आया है क्या? नहीं है भाई नहीं आया है तो अभी अभी अंदर आया है क्यों वे? पांडू अंदर है क्या? काना नहीं है पेखो, मुझे पांडू चाहिए तुम हमारी बात नहीं समझोगे काम की बात करते हैं, पांडू तुम्हें नहीं मिलेगा हम मिलने भी नहीं देंगे मैं जिस काम के लिए आया हूं वह करके रहूंगा उसके लिए मुझे तुम्हारी पर्मिशन नहीं चाहिए हमारे कंपॉंड में आकर हमें धमका रहे हो सब मैं नहीं जाता मुझे जो चाहिये में लेके रहूंगा तुम उसका पता पता होगे या मैं खुद उसे ढूंड लो अरे साब कोई ढूंडने आए हैं चलो दिखाते हैं हिम्मत है तो पास आओ डरने वाले बाहर जाओ इसके आगे तुम्हारी मर्जी हाई हाई झावो उन्योत फड़क राफेके प ihren नगे उन्योत करें प्रू प्रून, संस्प राफे जडanding पांडू कहां है उसका तेरे चाथ क्या संबन्द है वो यहां दारू पीने आता है इतना है जानता हूं और उसके बारे में कुछ नहीं पता अभी वो कहां है गुडाउन में चुपा हुआ है पांडू आइगार धर्मा मुझे ढूंडते हुए आया यहां से बागते हैं जल्दी शलो जानता हूं हथ करेंजट करें एहां सुक्सिक हिए अंक है वो तुम्हारे बारे में जान गया है वो तुम्हारे मरने से हमें दौ फायदे होंगे टेरे नहीं जो मने से उस दर्मा का हम तक पहुशने का लिंग ख ठासरा हम लोग ही फस जाएगए लेकिन अपुछ नहीं होगा, दूसरा, तुझे मिलने वाला हिसा भी हमारा हो जाएगा पंडू, पंडू, उट्जा पंडू, है पंडू, पंडू कदम रुख गया है, अगला कदम कैसे डालेगा, कदम बढ़ते हुए यहां तक आया, कदम रुख गया है, अगला कदम कैसे डालेगा मगर मच के तरह इनसान एक दूसरे को खतम करने की सोचता है, तो कदम रुख गया है आगे का कदम कैसे डालेगा, जनता जंगल में फंसकर, अन्याय का अंतिम संसकार करते हुए, दुख भरे दिल से कुछ नकर पाते हुए, कदम रुख gया है आगे कदम कैसे डालेगा मैं संध्यान उसके जनलिस्ट हूँ इवनिंग एडिशन जाद लिखता हूँ मेरा नाम को बर्धन है बोलो चारली को कब फासी दे रहे हैं आप लोग जाओ यहां से प्लीज बताओ ना तुम्हारा बहुत पुन्य होगा पुन्य मुझे नहीं चाहिए बॉनिकर हाथ में खुजली हो रही है भाई मेरा एक डाउट है जब मेहनत की कमाई लोग हजम नहीं कर पाते हैं और यहां आप सीधे रिश्वत मांग रहे हैं आपको हजम होगा क्या जिसको देखो हमारे ही बुरा ही करता रहता है एक ख़वर के लिए रिश्वत मांग रहे हैं तुम अपने नियूज पेपर फ्री में बाटते हो क्या बोलो करेक्ट यह रखले यह मेरा काड है चारली के बारे में मैं तुम्हें ख़वर देता रहूंगा लेकिन मेरा नाम बीच में नहीं आना चाहिए अरे आपका नाम क्यों आएगा सर उसके लिए का आदमी है उसके नाम से डाल दूँगा बाए मेरी गल्फेंट बेट कर लिए कैसे ऊद्रमा वेसे सारिका के बीना कैसे ठीक रह सकते हो कौन हो तुम आखे तुम्हें क्या चाहिए सारिका का है क्या नाम है तरः चांत धर्माचा हो पांडु को मैं हमेशा समझाता रहा कि वो जादा बाहर ना खुमें लेकिन वह माना ही नहीं मेरी बात ना मानके वो मर गया अगर तुम भी मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं सारिका को मार दूगा कौन है बे तू पर्दे के पीछे छुपके लड़की को बीच में रखके खेलना ठीक नहीं है तुम मर्द है तो सामने आकर जीत कर दिखा इतना गुस्सा ठीक नहीं धर्मा जब समस्या मेरी नहीं होती तो मैं छोड़ता नहीं हूँ और ये समस्या तो मेरी है सारिका को बचाने के लिए मेरी बात मान दो ना जरूरत पड़े तो कुछ भी कर सकता हूं एक और बात याद रखना मेरा टाइमिंग धोका नहीं देता तेरे समझने से पहले सब खत्म हो जाएगा मतलब तेरे डराने से मैं डर जाओंगा क्या तू ही नहीं तेरे पूरे ग रो rather सर्फ मेरा देखीगा आखर तो समस्ता क्या है एक बात जान ले तुप मेरे बारे में नहीं जानता तुझे मार कर तेरे बारे में विस्तार से जान लूँगा मैं धर्मा बेकार की बाते छोड़ो अब काम की बात करते हैं चारली को मुझे स्वाप दो और सारीका को ले जाओ हे चारली के बाद छोड़ दे, सारी का कोई चुप चाप मेरे हवाले कर दे, मैं तुझे छोड़ दूँगा यानि तु मेरी बात नहीं मानेगा, आखरी बार मेरी बात सुन लो मैं तुम्हें दो दिन का टाइम देता हूँ मुझे चारली चाहिए क्या करना है अब तुम्हें डिसाइड करो है मेरी बात सुन हर आदमी किसी ने किसी के आगे जुकता है लेकिन ये उन्मे से नहीं है सिमगार निकालके भेंग दो उसे दो दिन का टाइम दिया है उसके बाद क्या करना है यह मैं सोचूँ गा चाचा जी रुखियेना मेरी बेटी कहा है चार दिनों से मेरी बेटी सारी का गाहब है मोबाहिल भी काम नहीं कर रहा है चाचा प्लीज चाचा मेरी बात तो सुने चाचा तू सुनू तेरी बात इसने सारिका के लिए मुझे वार्मिंग दिया था मुझे पता है इसी ने सारिका को कही छुपाया है मेरी बात तो सुनिये सर सारिका मेरे पास है लेकिन सारिका को आपके पास सौपने की जिम्मेदार मेरी हैं मुझ पर भरोसा रखे मैं उसे कुछ नहीं होने दूंगा उसके बारे में सोच कर आप इस वक बहुत डर रहे हैं यह मैं समझ सकता हूं सर मुझे थोड़ा वक्त चाहिए सर मेरा वादा है मैं आपके बेटी को वापस ले आऊँगा ट्रस्ट मी सर मैं तुम्हें पर बात में बुलाओंगा जाओंगे सर मैं वेट करता हूं मॉर्निंग की मीटिंग अटैन करके आ रहा हूं चारली की फासी दुबारा फेल होने के कारण सब लोग बहुत परिशान है तुम्हें जेल ऑपरेशन से मैं इमिडियेटली ट्रांसफर कर रहा हूं आज से तुम्हें जेल जाने की जरुरत नहीं है बस यहीं मेरे ऑफिस मे से मेरे अंडर काम करना पड़ेगा सबस् route एसे चारली का मैटर मैं खुट डील करूंगा सर चारली का मैं हैंडल करूंगा नई धर्मा तुम चारली के बारे में बूल जाओ अससी जेल पर तुमहारा कोई कंट्रोल नहीं होगा मैने वैजाओ एक सेंट्रल जेल के एसबी से सुबाबाद की है कल सुबा चारली को शिप्ट कर रहे हैं वहां हम लोग तुम आज से अपने नई पोस्ट को जॉइन कर लो तर्मा चारली के शिप्टिंग एक सीक्रेट ऑपरेशन है उससे कॉन्फिडेंशल रखना होगा तुभें बोगे सब्सक्राइब बाई सब्सक्राइब क्या है आज के अगवार का फ्रंट पिछ पूरा खाली है कोई मैटर नहीं है क्या करूं यह जो आर्टिकल इसी को बड़ा करके छाप दें देख कहीं भी खाली जगह मत छोड़ना तर्जाबी ठीक है किसी छोटे पेपर का जनरलि अनी रात को कौन है है अलो संध्या नियूज अरे बाई एक मिनिट प्रिंटिंग अभी बंद कर दे फ्रंट पेज का मैटर मिल गया है यह देखो चारली को वेजाक सेंट्रल जेल भेजने वाली खबर सही है भाई शिट टाइगर धर्मा को फोन करो भाई मेरी बात पर जरा गौर फर्माईए इस वक्त धर्मा को कॉल करना अच्छा नहीं है कैदी को जेल के अंदर से चुड़ाने की बजाए बाहर से चुड़ाना हमारे लिए आसान होगा चारली को शिट करते वक्त उन पर अटेक करके चुड़ा लेंगे भाई ये खुश खबरी है धर्मा का सेंट्रल जेल से ट्रांसफर हो गया है अब चारली धर्मा के कंट्रोल में नहीं है ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है हमारा काम हो जाए तो उस सारीका की भी खबर लेंगे आप हमारी बात पर गौर कीजिए भाई सर चारली को वैजयाक शिफ्ट कर रहे हो ना यस सर सितारम चारली मामुली आदमी नहीं है बहुत चालाक आदमी है अगर छोटी सी भी गलती हुई तो वो उसका बड़ा फाइदा उठा लेगा किसी भी हाल में कल हमारा प्लान मिस नहीं होना चाहिए मेरी बात ध्यान से सुनो चारली को किसी को बताए भी ना वो लोग सेक्रेटली जिल से कहीं बाहर ले जाएंगे कि और इस तरह हम लोग चारली को बचाकर उसके लौकर की जगे पर ले जाएंगे वहां अपने हिस्से के डाइमंड्स लेकर सब आधे घंटे के अंदर अपने अपने रास्ते चले जाएंगे कुछ दिनों तक हम लोग एक दूसरे से नहीं मिलेंगे टाइगर अपने सभी कि आद्मियों को बुला लो उन्हें जो चाहिए वो सब दो क्योंकि कल का दिन हमारे लिए बहुत खास है यह प्लान बिल्कुल ठीक लग रहा है लेकिन आखिर में एक चेंज है चार्ली को वहाँ ले जाने के बाद हम अपना हिस्सा बाट लेंगे लेकिन एक और बात चार्ली के बारे में चार्ली फांसी से तो बच जाएगा लेकिन हमारे हाथों नहीं बचेगा उसे मरना होगा फिर मिलेंगे चार्ली को मैं खत्म कर दूँगा उसका हिस्सा भी हमारा होगा जब मौका है तो उसका फायदा हम क्यों नूठा है हमें भी त्वेश करना है हाँ कि खरो व और कि अ कम खर कुछ कि ए कि झांज उन्यूलाई का और दूपता क। कि मिल्यूलाई दॉपता पॉपता कि मिल्यूला नक है, क SEN ele कि में थैंश्छिन लाग रजड़ सुखत, तो फिल्द़ा स्लiraव नका टिर रहे近 अब अजय है अजय है अजय है अजय है इंग जड़ाना कर बाता है गोजओें लुतर लुक यूजव kΟे बयुकष माझधर लुकтории। युको माझधर लुक ठुकर्ज़ लुक ज्युक। ही धर हमाव युक pleasantच धियुक कर मुझब लुकunto टो लुक भी तो कर दो, एए जानिन रख्ट एümüz, हुआ छयूपिज था ओयू जल्दी चलो, तुम इसे लेकर इस तरफ जाओ, जल्दी जाओ, तुम लोग इस तरफ जाओ, इस तरफ, जल्दी करो, चलो और फोर्स मंगानी पढ़ेगी, यह सिचुएशन हैंडल नहीं हो रहे है सार, कॉल कीज़े सार चालव च्णburgसानी जाओ, जाओ, मुझानी एल्दी एल्दी चार वगर से वोग कायाओ, लोगा है दुम भुम थाओ, जाओ चलो 10. चलो जल्दी, चलो भाई इधर आओ तुम चार्ली को लेकर गाडी के पास पहुंचो, मैं आता हूँ चलो जल्दी करो चलो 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 जल्दी चलो जल्दी अरे, ये दो बहुत पासागे, चलो भागो सारी कहा है इधर, इधर सारी कहा है जल्दी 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 ये पो जल्दी आरे, आना, सारी कहा चाहिए ना, आजा, आजा सारी का कहां है कहां है सारी का रामपूर संध्या थेठर तुझा कर भाई को बचा हाँ भाई चारली भाई क्या हुआ भाई चारली हमसे ज्यादा होश्या निकला चारली को मैं खत्म कर दूँगा उसका हिस्सा भी हमारा होगा हमें भी तुवेश करना है आए दर्मा प्लीज मुझे छोड़ो मुझे माप कर दो मैंने सरेंडर कर दिया मुझे मत मारो मुझे माप कर दो प्लीज दर्मा अलो सर अलो सितरम वट्स गूइंग ओन मैंने जो सुना वो सच्छे क्या हां सर हमारी वेकल पर अटेक हुआ है सर चार्ली यहां से भाग गया है और उसे भागे जादा समय नहीं हुआ है सर वो जितना भी भागे 40 किलोमेटर रेडियस के अंदर ही होगा सर इमिजेटली सारे पोली स्टेशन में खबर भेज दीजे सर पूरे शेहर में हाइलर्ट कर दीजिए इस रेडिकुलस इतनी टाइट सेक्रिटी में चार्ली तुम लोगों से बच कर कैसे भाग गया सर वो पूरा प्लान करके ही आये थे सही वक्त पे धर्मा ने आके हमें बचा लिया उस फायरिंग में उसके सारे के सारे आदमी मारे गये सर दर्मा दर्मा अस वक्त वार्व पर क्यों आया था पता नहीं सर दर्मा हादव सर सारी का को घर ले जाओ ओके सर नहीं जाओ दर्मा चलिये मेडम और पर तुम मैं बचा हुआ काम पूरा करके आदे तुम जाओ आये मेडम आये ना मुझा आये तुम यूरा पूरा मुझा मेडम विजली का बिल लेकर आया हूं मैडम दरवाजा को लिए मैडम विजली का बिल अब अब आपनून सर्व चार्ली भाग गया है इस्टेट में पूरा कर दिया गया है तुमने जैसे बताया था वह जरूर प्लान कर रहा होगा दुबाई भागने के लिए अकेले क्यों तुम्हें दुख हो रहा है क्या वो तुम्हें अकेले चोड़ कर जा रहा है उससे सिर्फ अपनी जान प्यारी है और कोई नहीं तुम्हें एक आप्शन दे रहा हूं साहिरा तुम अगर मेरी मदद करोगी तो तुम्हें जेल से बार भेज दूगा अच्छी तरह से सोच लोगी यहीं पर रहोगी या फिर बार जाकर अपने लाइफ जियोगी मुझे क्या करना होगा चारली अपने डायमंड्स कलेट करने के लिए वह लॉकर खोलने के लिए जरूर जाएगा वह लॉकर कहां पर है चारली का आउट्सकर्स में एक सीक्रिट केस्ट हाउस है उसका लॉकर वहीं होगा सर मैं यहां गेश्टाव सी लक्षमन बोल रहा है चारली का गेश्टाव चेक कर रहे हम यहां यहां पर उसका लॉकर खुला हुआ है सर लगता है यहां से सब कुछ लेके चला गया फिंगर्प्रिंट चेक करके देखा हमने वो मैच हो रहा है सर आडि शूर यह सर तुमने जो चारली का एड्रेस दिया था मेरे आद्मियों के पहुंचने से पहले वो लॉकर खाली करके भाग गया दर्मा कल चारली का वहां से भाग जाना और स्पॉर्ट पर मारे गए लोगों के बारे में इंक्वारी बैठाई गई है तुमसे एक सवाल पूछता हूँ लेकिन ऐसा न करके तुमने उन्हें मार डाला ऐसा क्यों किया अधर्मा मेरे इस सवाल का जवाब तुम मुझे दो या न दो लेकिन कमीटी को जवाब देना पड़ेगा बी प्रिपेरड फर देट नेम धरम तेजा डेट ऑफ जॉइनिंग जुलाई 25 टूथाज़न नाइज शिक्स एक्सपिरियंस पो ट्रांसफर कहीं पर भी दो साल से ज़्यादा काम नहीं कर पाये कल चारली जिस स्पोर्ट से मिस्स हुआ उस वक्त आप वहाँ क्या कर रहे थे इन में से किसी को आपने देखा है क्या नहीं सर कौन हो सकते हैं ये लोग चारली के आदमी हो सकते हैं चारली के ये आदमी हैं आप ये कैसे कह सकते हैं चारली को बचाने की कोशिश तो उसके ही आदमी करेंगे आप उन्हें वहाँ अरेस्ट भी तो कर सकते थे लेकिन तिरे गुनेगार थे चाहे तो चेक कर लीजे वह कानून को नहीं मिलेंगे मिलेंगे तो भी उन्हें सजा नहीं मिलेगी बच जाएंगे सब के सब आप एक रिस्पॉंसिबल ऑफिसर की तरह जवाब नहीं दे रहें मिश्टर धरबा आप बताएंगे कि चारली के भाग जाने हैं क्या ये सच है आपके सारे सवाल खत्म हो गए हैं सर मिश्टर धर्मा चारली में सुआ उस स्पॉर्ट में बिना पर्मिशन आपने वेपन्स यूज़ किये और आप उन्हें अरिस्ट कर सकते थे फिर भी आपने उन्हें मार डाला इसलिए हम आपको सस्पेंड करते हैं यू सस्पेंडेड अंटिल और फॉदर ओर्रस सस्पेंड करना है तो कर दीजिए लेकिन चारली जैसे क्रिमिनल को पकड़ने के बाद जेल में उसके महमान नवाजी मत कीजिए रूस को थोड़ा साइड में रखके गोली से उड़ा दीजिए चारली के केस को डिपार्टमे यू के लेगा यू के लिए नौश्टी थी मेरा होने वाला पती एक सिंसिया जिलर है यह नहीं सोचा था कि वह सस्पेंडेड जिलर भी होगा मा और पिताजी मुझे देखके बहुत खुश हो जाएंगे क्या है इतने डल क्यों हो सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई नहीं थोड़ा और बाकी है क्या हुआ कहां जा रहे हो अभी बताता हूं मुझे अकेरे छोड़के कहां जा रहे हो कार में ही बैठी रहे ना बाहर मता ना धर्मा स्टेट कवर्मेंट चारली को ढूंड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी हमें चारली का पता जो भी बताएगा हम उसे पांच लाख रुपए इनाम में देंगे बहुत जल्द हम चारली को पकड़ लेंगे क्या इंज सरे मोजू जान जाने के लिए बदन से तीन लिटर खून बहना चाहिए तेरा अभी इतना नहीं बहाए तुझे बिना मारे मैंने याँ क्यों रखा यही सोच रहा होगा ना तुमने जो जगह बताई वहां सारी का है या नहीं कन्फरम करें बिना कैसे मार सकता हूं तुझे दार्मा पानी करंव प्यास लगी है पानी पानी है पानी है हाँ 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 आध अब अब गल्ती की है मैने तामा मैं लेमेंट्स कि लालच में गलती की मुझे छोड़तो कोई भी लालच में आया गलती करे धर्मा कभी गलती नहीं करता और करने भी नहीं देता धर्मा तोब जो भी चाहिए वो दोंगा मैं छोड़ दो चोड़ूंगा नहीं सिर्फ did नहीं किसी को भी नहीं छोड़ूंगा मैं डेंजरूस आफिसर हूं अ है तुझे एक शौकिंग न्यूस देता हूं मैं मैंने उस चारली को भी नहीं छोड़ा वहीं पर उसे माल रहा हुआ उस दिन शेडूल के मुताबिक चारली को फांसी दे दी गए चारली के मरने के बाद मैजिस्ट्रेट और वीरा कुछ छुपा नहीं पाए मुझे सब बता दिया कि तुम लोगों ने उन्हें कैसे ट्रैप किया मैंने उनसे बात की चारली के मरने की खबर बाहर नहीं आने दी टेकनिकल रीजन बता दिया और जो वैजाग शिफ्ट कर रहे थे मलेक उसी दिन रिलीज हुए मलिक को चारली के डार्क सेल में डाल दिया गया था हां मलिक मेरे एक मदद करोगे बोलिये ना सर दिया जी ने मरे हुए चारली को वाइजएक शिफ्ट करने को बोला जो मर गया उसे कहां शिफ्ट करूंगा इसलिए मैंने और सिताराम ने यह प्लान बनाया संध्या न्यूज पेपर में खबर भी मैंने भेजी थी हेलो संध्या न्यूज बोलिए हांसी से बज़ गया चारली को वाइजएक शिफ्ट कर रहे हैं अरे भाई एक मिनिट प्रिंटिंग अभी रोग दो न्यूज मिलने पर तु चुप नहीं रहेगा अटैक तो करेगा ह तुने किया पकड़ा गया हमने सबको बताया कि चारली भाग गया वाट्स कोई गान हमारी वेकल पर अटैक हुआ है सर चारली यहां से भाग गया है इमिजेटली सारे पुलिस टेशन में खबर बेज दीजे सर सारीका को बचा लिया और साथ में वीरा की मा को भी मैजिस्ट्रेट के बेटे को वापस ले आया मेरे सारे प्रोब्लेम सॉल्व कर लिये मैंने फिर चारली के डाइमंड्स का क्या हुआ जिस जगे की कीमत नहों वहां कीमती चीज़ों की क्या जरूरत इसलिए साहरा से बात करके चारली के लॉकर का एड्रेस जान लिया उसके बाद मरे हुए चारली का हाथ कटवाया पुलिस के आने से पहले चारली के फिंगर प्रिंट से चारली का लॉकर पूरा खाली कर दिया कि अब NORब हैति करेंटेल ब्रेन जब इतना यहिप्र यह काम करताा है तो पुलिस वाले का भूरेन इतना तेज अचीनए क्या है अगा मेरा बस एक ही सिद्धान्त है जो गलती करता है उसे सजा मिलनी चाहिए तुम्हारी गलतियां माफिके लायक नहीं है मेरी नजर में तुम सब जीने के लायक ही नहीं हो तभी सजा दी है तू शाय जानता ही होगा मौत की सजा तीन तरह के होती है पहली फांसी की सजा दूसरी रोड पे गोली चला के कुट्टों की मौत मारना तीसरी मारने का तरीका न बताते हुए साइलेंटली मार देना मैंने बताया था ना मेरा टाइमिंग बिलकुल अलग है तेरे समझने से पहले सब खत्म हो जाएगा अलो दर्मा बड़े दिनों बाद मुझे छुट्टी मिली है सब ठेक तो है ना सब ओके सर चार्ली की बॉड़ी का तुमने क्या किया आउट्सकर्ट्स में जला दिया जी को तुम पर कोई शक तो नहीं हो ना गिड़्डा बहुत होशयर है सर लेकिन हम ज़्यादा होशयर निकले सब हमारे प्लैन के मुताबिक हुआ सारिका कैसी है क्या हुआ सेट हो गई सर अब उसी के घर जा रहे है गुड़ धर्मा तुम्हारे इस कदम से सारिका की जिन्दगी खातरे में पढ़ जाएगी यह सोचके डर रहा था धर्मा डाइमंड्स का क्या क्या तुमने क्या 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 झाए़ कर का है प्लैन के सब्सक्राइब इस बैग में डाइमंड्स, गोल्ड बिस्किट्स और कैश है। यह आपके अपनों को वापस नहीं ला सकते हैं। लेकिन आपने जो ट्रस्ट शुरू किया है उसके काम आएंगे। जीतार के हर खेल में, हर पल तडपते हुए नर्क देखने वाले हर एक के काम आएंगे। यह चारली भाग गया है और जिन्दा है, यह एक जूट है, सच सिर्फ आप ही जानती हैं। आखिर में न्याय की जीत होगी होनी चाहिए। मेरे बारे में जानने की कोशिश मत कीजिए। हम कभी मिले नहीं। सर्न जुकाने वाली दीक्षा है यह, धर्म है यह, धर्म है यह, सब के बुनियाद है यह, अनन्थ है यह, अनन्थ है यह, सब के बुनियाद है यह। पूरा टाइप कर दिया तुम्हारे जेल सूपरिंटेंडेंडेंडेंडेंड सापका फोन आयता उन्होंने नेलोर जेल सूपरिंटेंडेंडेंडेंड 2017 तोब अपनी बुक का नाम क्या रखोगे मेरे एटिटीटूड के वज़े से सभी मुझे राक्षस कहके बुलाते हैं उसी की याद में ये नाम रखूंगा मैं क्या नाम? असुर